I am Nivesh Kashyap. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे 69th BPSC के लिए लास्ट मंथ स्ट्रैटेजी आपकी क्या होनी चाहिए। इसमें फर्स्ट मैं सब्जेक्ट की बात करूंगा, कौन सा सब्जेक्ट है जिसको आपको प्रायोरिटी देना है, ठीक है, उससे कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं एग्जामिनेशन में, और आपको उस सब्जेक्ट के लिए कौन सा बुक जो है रेफर करना चाहिए। तो बेसिकली इन तीन चीज़ों के बारे में बात करूंगा और लास्ट में ये बात करूंगा कि एक मंथ में आप इफेक्टिवली किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं ताकि आप जो है कट ऑफ को क्रॉस कर जाओ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, जहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। तो फर्स्ट उसमें है साइंस, ठीक है। साइंस से लगा लो, मान के चलो कि 28 से 30 क्वेश्चंस आपका एग्जामिनेशन में हमेशा पूछा जाता है। 28 से 30 क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में हमेशा से पूछा गया है, ठीक है। 25 से 30 वैरी करता है, कभी 28, कभी 29, कभी 30, ठीक है, कभी 25। हिस्ट्री से लगा लो, ठीक है, तो हिस्ट्री से अगेन 30 क्वेश्चन, हिस्ट्री से 30 क्वेश्चन ऑलमोस्ट पूछा ही जाता है, जिसमें कि मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा वेटेज होता है, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री आपको फोकस करना है, ठीक है, क्योंकि 15 से 18 क्वेश्चन सिर्फ आपका मॉडर्न हिस्ट्री से पूछा जाएगा और पाँच पाँच क्वेश्चन, पाँच या छः क्वेश्चन जो है एंशिएंट और मेडिवल से पूछा जाता है, ठीक है। तो मैं बताऊंगा किस तरीके से प्रिपेयर करना है और बुक लिस्ट भी बताऊंगा आपको, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूँ, करंट अफेयर से ऑलमोस्ट थर्टी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, थर्टी टू थर्टी फाइव ये वेरी करता है, थर्टी हम एवरेज लेके चलते हैं, ठीक है। बिहार जी के से अगेन थर्टी क्वेश्चन। अब देखो बिहार जीके में इंक्लूड है जैसे कि बिहार का हिस्ट्री, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ठीक है, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, सारा बिहार का इसमें इंक्लूडेड है। तो जहाँ पे अगर मैं पॉलिटी बता रहा हूँ, हिस्ट्री बता रहा हूँ, तो फिर फिर ऐसे समझ लो कि सिर्फ इंडियन ज्योग्राफी की बात हो रही है, इंडियन हिस्ट्री की बात हो रही है, इंडियन पॉलिटी की बात हो रही है। बिहार जीके में सारा ये थर्टी क्वेश्चन में कवर हो गया, ठीक है। तो इसको अलग से आप मतलब बिहार जीके कंसिडर करो या फिर हिस्ट्री में ही हिस्ट्री का जीके मतलब बिहार वाला हिस्ट्री कवर कर लो, जैसे आपको समझना समझ लो। लेकिन बिहार जीके अगर स्पेसिफिक में बात करूं, जैसे Bihar history, Bihar geography, Bihar economics, ठीक है, तो उस तरीके से थर्टी क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। तो आप देख रहे हो कि ऑलमोस्ट आपका वन ट्वेंटी क्वेश्चन जो है, वन फिफ्टीन से वन ट्वेंटी क्वेश्चन जो है आपका इन चार सब्जेक्ट से पूछा जा रहा है। तो ये इसलिए इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा गया है क्योंकि ये चार ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कि आपको इस पे कमांड होना ही होना चाहिए अगर आपको एग्जामिनेशन क्लियर करना है तो, ठीक है। और ये जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जैसे कि पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, मैथ्स हो गया, ये आपको मेरिट इन द सेंस कि आपको बाकी से एज देगा। ये सब्जेक्ट्स आपके सही हैं, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, तो आप बहुत ही ईजिली जो है कट ऑफ को क्लियर कर लोगे। क्योंकि देखो ये science, history, current affairs Bihar GK हर कोई पढ़ के जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। जैसे कुछ लोग होते हैं मैथ्स छोड़ देते हैं, कुछ लोग होते हैं ज्योग्राफी पे उतना ध्यान देते नहीं है, ठीक है, कुछ लोग इकोनॉमिक्स को छोड़ देते हैं, पॉलिटी भी हर कोई पढ़ के जाता है। तो इन तीन सब्जेक्ट को आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। इनका वेटेज कम है बट इनको आपको छोड़ना नहीं, क्योंकि आपको जो कट ऑफ क्लियर होगा आपका वो इन सबसे ही होगा, क्योंकि ये सभी साइंस, हिस्ट्री, करंट अफेयर्स हर कोई पढ़ के जाता है, हर जो सीरियस स्टूडेंट है वो पढ़ के जाएगा ही जाएगा, ठीक है। तो आपको इन पे भी ध्यान देना इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनसे कितने क्वेश्चंस बनते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
तो पॉलिटी से ऑन एन एवरेज अगर मैं बात करूँ तो एट टू टेन, ठीक है, या फिर ट्वेल्व तक भी जा सकता है, तो दस, आठ से बारह क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में होते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक्स से अगेन आठ से दस क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। ज्योग्राफी से अगेन आठ से दस क्वेश्चन एंड मैथ्स से अगेन दस के क्वेश्चन, दस के अराउंड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो बेसिकली ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन हो गया मार्क्स का कि कौन सा सब्जेक्ट पे कितने नंबर का आपसे पूछा जाएगा, ठीक। एक और चीज़ यहाँ पे बता दूं, अगर इन सब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट ये लिखा हुआ है, अगर इन सब्जेक्ट में आप किसी भी एक सब्जेक्ट को स्किप करते हो या छोड़ के चले जाते हो तो आपका जो सिलेक्शन है आप ऑलरेडी जो है बैकफुट पे चले जाओगे, आपका सिलेक्शन बहुत कम चांस है कि होगा, ठीक है। ये चार सब्जेक्ट, ये जो फोर सब्जेक्ट है, ये फोर सब्जेक्ट आपका कमांड होना चाहिए क्योंकि ये सभी लोग पढ़ के जाएंगे इसको, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपको सिलेक्शन चाहिए प्रीलिम्स में, आपको क्वालिफाई करना है इस तरीके के कंपटीशन में, तो आपका इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, मैथ्स पे भी कमांड होना चाहिए, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि आपको प्रिपेयर कैसे करना है बुक लिस्ट के बारे में और आपको किस तरीके से अप्रोच करना है ताकि आप एक महीने में क्लियर कर पाओ, ठीक है। तो चलिए मैं बुक लिस्ट के बारे में पहले बात कर लेता हूँ। एक सबसे पहले मैं एक बुक दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये देखो my state Bihar करके एक बुक है, ठीक है, दृष्टि आईएएस की बुक है ये। तो जो लोग बिहार जीके के लिए पूछ रहे थे, बिहार जीके के लिए, ठीक है, तो उनके लिए सबसे बेस्ट बुक में मेरे हिसाब से ये सबसे अच्छी बुक है, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ जो है बिहार स्पेसिफिक चीज़ें दी गई है। जैसे कि मैं मान बता दूं आपको, इसमें आपको हिस्ट्री मिलेगा, हिस्ट्री, ठीक है, इसमें आपको बिहार का ज्योग्राफी, बिहार का पॉलिटी, ठीक है, इकोनॉमिक्स, ठीक है, उसके बाद गवर्नमेंट स्कीम्स, गवर्नमेंट स्कीम्स और कुछ स्टैटिक जीके, ठीक है। देखो कुछ लोग इसको रेफर करते, कुछ लोग क्राउन पब्लिकेशन की बुक आती है, क्राउन पब्लिकेशन की, उसको भी रेफर करते हैं। तो अगर आपने पहले से उसको पढ़ा है, आपके पास कोई ऑलरेडी नोट्स है, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इस बुक को खरीदो और इसको पढ़ो दोबारा से, ऐसा नहीं है। लेकिन जिनको कन्फ्यूज़न है, जिनके पास अभी तक बुक अवेलेबल नहीं है बिहार जीके को लेकर के कि बिहार जीके कहाँ से करे, किस तरीके से करे, तो आप इस बुक को बिल्कुल भी रेफर कर सकते हो। और ये बहुत ही अच्छी बुक है। इसमें क्या है ना कि आपको प्री, प्री प्लस मेंस दोनों में हेल्प करेगा आपको ये। इस तरीके से इसमें कंटेंट दिया गया कि आपके मेंस एग्जामिनेशन में आपको किस तरीके से बिहार स्पेसिफिक जो क्वेश्चंस आते हैं मेंस में, उसको आपको किस तरीके से टैकल करना है, ये आपको उसमें दिया गया है। और इस, इस बुक में क्या है कि मेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस भी प्रोवाइड किया गया है, मेंस से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है, कि किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम होता है, ठीक है, वो भी। और प्रीलिम्स में पास्ट ईयर में जो पूछा गया है, ठीक है, वो भी क्वेश्चन इस बुक में दिया गया है। तो आप इस बिहार जीके के लिए बुक, मतलब मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है, आप ले सकते हो अगर आपके पास अभी तक कोई बुक नहीं है तो, या नोट्स नहीं है तो, ठीक है। अनलेस अगर आपके पास कोई बुक है तो आप उसी को पढ़ो, ठीक है। अब हम थोड़ा सा ऊपर चलते हैं।
अब हम बात करते हैं साइंस को लेकर के। एक सेकेंड में थोड़ा सा पेन चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। साइंस को लेकर के साइंस आपको कहाँ से कवर करना चाहिए और प्रैक्टिस कहाँ से करना चाहिए, तो सबसे पहले साइंस की बात करूँ तो एनसीईआरटी, ठीक है। इससे बेहतर कोई बुक आपको अभी के फ़िलहाल अगर तीस दिन में आपको पढ़ना है, ठीक है, अच्छे से, और मैक्सिमम स्कोर करना है, मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है आपको, तो एनसीईआरटी आप स्टिक कर सकते हो, ninth class and tenth class, ठीक है। बिल्कुल अच्छे से इसको कवर करना है और मल्टीपल Revision करना है। उसके बाद जैसे ही आप ख़त्म करते हो उसके बाद प्रैक्टिस भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए सबसे देखो बहुत लोग क्या करते हैं, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ प्रैक्टिस आपको कैसे करना है। तो प्रैक्टिस के लिए सबसे पहले प्रीवियस ईयर आपको देखना है। प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर अगर आपका हो जाता है तब आप जैसे कि घटना चक्र वगैरह आप, ठीक है, घटना चक्र ये सब यूज़ कर सकते हो, कोई भी बुक जहाँ से आप प्रैक्टिस करते हो कर सकते हो। लेकिन N C R T nine tenth और प्रीवियस ईयर, ठीक है, साइंस के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है। इसको कम से कम दो से तीन बार आप रिवाइज करो, ठीक है। प्रीवियस ईयर आप दो से तीन बार बनाओ कि इससे पता लगेगा कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं। और बीपीएससी में सबसे अच्छी बात ये है ना कि क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं, ठीक है। इवन क्वेश्चन अगर रिपीट नहीं हो रहा तो कॉन्सेप्ट तो रिपीट होता ही होता है, ठीक है। आपको इसे एक ही टॉपिक से बार बार क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो प्रीवियस ईयर से बेहतर कोई सोल्यूशन आपके पास है नहीं, ठीक है। और तीस दिन में ज़्यादा पढ़ाई करने से बेहतर है कि आप इफेक्टिव पढ़ाई करो, Revision पे ज़्यादा ध्यान दो, ठीक। तो ये चीज़ हो गया। एक मिनट इरेज कर देता हूँ मैं थोड़ा सा, ताकि स्पेस थोड़ा मिल जाए मुझे, ठीक है। हाँ, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं हिस्ट्री को लेकर। हिस्ट्री में आपको कहाँ से करना चाहिए, ठीक है, सबसे पहले तो अगर आप पहले से कहीं पढ़ रहे हो, क्योंकि ये वीडियो उन्हीं के लिए जो पहले से जिन्होंने पढ़ रखा है, तो अगर आपने स्पेक्ट्रम पढ़ा है तो उसको एक बार रिवाइज कर लो, ठीक है। स्पेक्ट्रम को आप एक बार रिवाइज कर लो, ठीक। एंशिएंट हिस्ट्री और मिडिवल हिस्ट्री के लिए अगर आप जहाँ से पढ़ रहे हो वहाँ से पढ़ो। अगर मैं बुक की बात करूँ तो जिस बुक को मैं रिकमेंड करता हूँ, जिससे मैं पढ़ता हूँ, वो है पूनम दलाल दहिया की बुक आती है एंशिएंट एंड मिडिवल के लिए, ठीक है। तो इस बुक में ये है ना कि आपका मेंस का भी प्रिपरेशन साथ में साथ हो, क्योंकि आपके बीपीएससी के मेंस का भी वेटेज हिस्ट्री का बहुत काफ़ी ज़्यादा होता है आपके मेंस में, ठीक है। तो पूनम दलाल दहिया से क्या होगा कि आपका अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, तब आप एनसीईआरटी पे स्टिक रहो या जो आपने पढ़ा उस पर स्टिक रहो। लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम एक बार आप जरूर पढ़ना, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का वेटेज ज़्यादा होता है, ठीक है।
तो पूनम दलाल दहिया उनके लिए है जो साथ साथ मेंस के लिए भी प्रिपरेशन करते हैं, तो आपका प्री भी इससे क्लियर हो जाएगा, मतलब जो आपका कंटेंट है प्री का वो भी हो जाएगा, और मेंस के लिए काफ़ी हेल्प मिलेगा इस बुक में से, क्योंकि बहुत डिटेल में दिया हुआ, बहुत अच्छे से दिया हुआ है। आपका ancient medieval art and culture सब कुछ इसमें दिया गया है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगेगा पढ़ने में, लेकिन आप इसको पढ़ सकते हो। अदरवाइज अगर सिर्फ प्री प्री की बात करूँ मैं, तो आपके पास अगर कोई नोट्स है या फिर आपने जहाँ से पढ़ा है बुक से, ठीक है, तो एंशिएंट एंड मिडिवल के लिए आप उसको रेफर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चार पाँच क्वेश्चन आते हैं तो बिल्कुल आप इजिली तीन चार क्वेश्चन तो कहीं से भी पढ़ोगे तो क्लियर आपका हो जाएगा। तो हिस्ट्री का ये था spectrum and Poonam Dalal Dahiya, otherwise आपका नोट्स और जो भी बुक है वो। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर्स को लेकर के। करंट अफेयर्स देखो बेसिकली जो है आप जहाँ से भी कवर कर रहे हो करो, अच्छी बात है। करंट अफेयर्स के लिए बहुत सारा सोर्स है, तो मल्टीपल सोर्स है, कुछ यूट्यूब पे चैनल्स हैं, ठीक है, मैगजीन्स है इतने सारे, तो कर सकते हो। लेकिन जैसे जो बीपीएससी का जो मतलब जहाँ पे बच्चे ज़्यादा रेफर करते हैं तो वो है स्पीडी फर्स्ट, ठीक है, या फिर एडुटेरिया, एडुटेरिया, तो ये दोनों मैगजीन आप रेफर कर सकते हो। और स्पेशली एडुटेरिया बिहार जीके के लिए आप करो, बिहार जीके के लिए ये बहुत ही मतलब सही मैगजीन है, ठीक है, एक तरीके से एडुटेरिया। और स्पीडी भी आप कर सकते हो। तो करंट अफेयर्स बेसिकली आपको सिक्स टू एट मंथ का करके जाना ही जाना है, ठीक है। कुछ लोग एक साल का करते हैं, लेकिन आपको पता होगा कि जो फैब में हुआ था एग्जाम बीपीएससी का, ठीक है, तो बेसिकली अगर आप जनवरी से मतलब ये मतलब जुल ये अगस्त तक भी कर लेते हो करंट अफेयर्स तो मोर देन सफिशिएंट है। मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है आपको वहीं से देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, कुछ नोबेल प्राइज़ वगैरह जो है आपको 2022 का भी देख के चले जाना है, क्योंकि अक्टूबर नवंबर में वो आप दिया जाता है, तो उसको आपको देख के अलग से चले जाना है। बिहार जीके के लिए आपको मैंने बता दिया है, ठीक है, क्राउन पब्लिकेशन या फिर दृष्टि आईएएस की बुक है my state Bihar, वो आप रेफर कर सकते हो, बहुत ही अच्छी बुक है। और दृष्टि आईएएस की बात यह है कि इसमें मेंस ओरिएंटेड भी दिया गया है, ठीक है, आपको बिल्कुल जैसे मेंस में कैसे आंसर्स लिखना है उस फॉर्मेट में आपको समझाया गया, बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है, ठीक है। पॉलिटी के लिए अगर लक्ष्मीकांत आपने पढ़ा है पहले से तो पढ़ना, ठीक है, रिवाइज करना, लेकिन अभी एक महीने में आप पूरा लक्ष्मीकांत आठ दस क्वेश्चन के लिए पढ़ोगे तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट जो होगा आपका वो उतना अच्छा नहीं होगा, ठीक है। तो आप लूसेंट यूज़ कर सकते हो या फिर किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का नोट्स यूज कर सकते हो या फिर जो भी आपके पास मटेरियल होगा पॉलिटी के लिए मोर देन सफिशिएंट है, उसके लिए कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इकोनॉमिक्स में अगेन मैं बोल रहा हूँ एनसीईआरटी आपको फॉलो करना है, ठीक है, एनसीईआरटी एनसीईआरटी फॉलो करो इलेवन ट्वेल्थ, खास करके इंडियन इकोनॉमी पे आपको फोकस करना है, ठीक है। जैसे कि मनी मनी सिस्टम हो गया, बैंकिंग सिस्टम हो गया, जीडीपी, जीएनपी वगैरह ये सब, ठीक है। तो आपको पॉवर्टी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, कुछ ग्राफ है, तो उस तरीके से आपको कवर कर जाना है। और इकोनॉमिक्स में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बिहार का इकोनॉमिक सर्वे, बिहार का बजट और इंडिया का इकोनॉमिक सर्वे और इंडिया का बजट आपको ये देख के जाना है, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन आपको इन दोनों में से मिल जाएगा, ठीक है, आठ दस में से, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। जियोग्राफी में अगेन आपको इंडियन ज्योग्राफी पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, अगर आठ दस क्वेश्चन आ रहे हैं तो पाँच छः क्वेश्चन जो है इंडियन ज्योग्राफी से आएगा और चार पाँच क्वेश्चन जो है वर्ल्ड ज्योग्राफी से आता है, ठीक है। तो इंडियन ज्योग्राफी में जैसे कि रिवर सिस्टम हो गया, सोइल हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, तो इन सब पे आपको ध्यान देना है, इंडियन मानसून के बारे में ध्यान देना है, ठीक है। वर्ल्ड ज्योग्राफी में आपको जैसे कि साइक्लोन वगैरह के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली आपको इंडियन ज्योग्राफी पे ज़्यादा फोकस करना है और वर्ल्ड ज्योग्राफी, इसके लिए भी क्या कर सकते हो कि आप एनसीईआरटी रेफर कर सकते हो। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी जो है ज्योग्राफी के लिए सबसे रामबाण है, इससे बेहतर कोई बुक आपको मार्केट में नहीं है। अगर आपने आप, अगर आप पढ़ रहे हो किसी और बुक से तो अच्छी बात है, मैं उनके लिए रिकमेंड ही नहीं कर रहा हूँ, जो पढ़ रहे हो अपना सोर्स चेंज मत करें, ठीक है, लास्ट मोमेंट में। वो उनके लिए जो थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन है कि इस कहाँ से करे, लास्ट मंथ में ऐसे करे, जो रैंडम पढ़ रहे होते हैं ना, कुछ लोग रैंडम पढ़ते हैं, कभी यहाँ से पढ़ लिया कभी वहाँ से पढ़ लिया, तो उनके लिए है कि लास्ट मंथ में जो है आप एनसीईआरटी पढ़ो, ठीक है, और क्वेश्चन लगाओ प्रीवियस ईयर, जो भी क्वेश्चन, जो भी चैप्टर पढ़ते हो, जो भी सब्जेक्ट पढ़ते हो, उसका सबसे पहले कोई क्वेश्चन लगाओ ना मत लगाओ, लेकिन प्रीवियस ईयर लगाना आपको ज़रूरी है। और अगर आपको टाइम एक्स्ट्रा मिलता है, ठीक है, तब आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी लगा सकते हो, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे लिख रहा हूँ मैं मैथ्स, ठीक है, मैथ्स से दस क्वेश्चन आपको आएगा, ठीक है। कुछ लोग मैथ्स को बिल्कुल कंप्लीटली छोड़कर चले जाते हैं, ये चीज़ मैं रिकमेंड आपको नहीं करूँगा। कम से कम जो है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर जो है जिनका मैथ्स वीक है तो प्रीवियस ईयर कम से कम टू टाइम्स आप करके चले जाओ। इससे आपको ये आइडिया लगेगा कि percentage, profit loss, time and work, ठीक है, नंबर सिस्टम, प्रोबेबिलिटी, इन सबसे क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, आप कर लोगे, ठीक है। अगर दस क्वेश्चन आ रहा है, अगर आपका बहुत ही वीक है, अगर आप चार से पाँच क्वेश्चन भी इसमें डील कर लेते हो, क्वेश्चन सही कर लेते हो, तो ये आपको एज देगा, ठीक है, मतलब कट ऑफ क्लियर करने में। दस क्वेश्चन पीछे मतलब छोड़ के कंप्लीटली आना, ये थोड़ा सा बैकफुट पे आपको लेकर के चले जाता है। तो ऐसा नहीं कि आप छोड़ नहीं सकते, छोड़ सकते हो, लेकिन मैं नहीं रिकमेंड नहीं करूँ कि आप छोड़ के जाओ किसी भी सब्जेक्ट को, क्योंकि किसी भी सब्जेक्ट को छोड़ के जाने का मतलब ही कंप्लीटली आप उसको डिनाई कर रहे हो, वो नंबर तो बिल्कुल आपका गया, ठीक है। अगर दस में से चार पाँच क्वेश्चन, तीन चार नंबर भी आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपके पास फोर्टी डेज है, ठीक है, आपको किस तरीके से डिवाइड करना है ताकि आप जो है प्रिपरेशन अच्छे से कर पाओ, ठीक है। तो फर्स्ट जो प्रायोरिटी आपको देना है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो है उसको देना है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो है आपको उसको देना है, जैसे कि साइंस, हिस्ट्री, ठीक है, करंट अफेयर्स, बिहार जी के, इस पे आपको जितना Revision करना है करो, क्योंकि ये हर एक स्टूडेंट का स्ट्रॉन्ग होता है, बिलीव करो। अगर आपको लग रहा है कि आपने पढ़ लिया, ये आपका कंप्लीट है, फिर भी रिवाइज करते रहो रहो, क्योंकि बाकी स्टूडेंट भी इस पर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, तो आपको इस पर तो एज होना ही होना चाहिए, ठीक है। और जो सब्जेक्ट, जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, यानी कि जिससे कम क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, उस पर भी आपको इक्वली ध्यान देना है, ठीक है, ताकि जो है आप टारगेट करो कि आप 95 टू 100 स्कोर कर पाओ प्रीलिम्स में, अगर आपका 95 से 100 स्कोर है तो बिल्कुल कंप्लीटली सेफ हो। हो सकता है कट ऑफ नीचे चला जाए, नो डाउट, या ज़्यादा जाए, वो तो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, नंबर ऑफ वैकेंसी पे डिपेंड करता है, लेकिन आपका टारगेट होना चाहिए 90 टू 100 के बीच में, 95 से 100 के बीच में आपका टारगेट होना चाहिए कि इतना मैं स्कोर कर पाऊँ, ठीक है। और इतना स्कोर हो जाएगा, ठीक है, अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करते हो और अच्छे से प्रीवियस ईयर आप जितना बार सॉल्व करो, मैं बता रहा हूँ रिपीट होता है क्वेश्चन, आप खुद देखोगे कि बिहार जीके से, हिस्ट्री से, ठीक है, साइंस से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, कॉन्सेप्ट्स रिपीट होते हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट जो है रिपीट होता ही होता है, इवन क्वेश्चंस रिपीट होता है। तो प्रीवियस ईयर आप जितना अच्छे से करके जाओगे आपको फायदा मिलेगा। मान के चलो कि 10 से 15 क्वेश्चन तो डायरेक्टली आपको प्रीवियस ईयर से देखने को मिलेगा ही मिलेगा, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो प्रीवियस ईयर को इग्नोर मत करो। अगर प्रीवियस ईयर से आप अगर आप कर लेते हो एक दो बार, उसके बाद आप जो भी बुक आपके पास है, घटना चक्र हो या कोई भी बुक हो जहाँ से आप प्रैक्टिस करते हो, उससे आप कर सकते हो। तो बेसिकली इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। अगर आपको कुछ पूछना है BPSC Prelims से रिलेटेड, बुक से रिलेटेड कुछ भी, और आपको कुछ इंपॉर्टेंट पीडीएफ चाहिए अगर आपके पास नहीं है, तो भी हमें आप मैसेज कर सकते हो ग्रुप में, ग्रुप में कर सकते हो, टेलीग्राम पे कर सकते हो, या फिर कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। मैं आपको पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दूंगा सारे सब्जेक्ट का, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you and have nice day.